Hello and welcome to digital CADD solutions, digital India का डिजिटल गुरु। मैं हूं Miraj Ansari, Autodesk certified CAD trainer. Welcome to the next session. आज हम इस सेशन में देखेंगे इस पार्ट के, इस पार्ट को हम isometric में कैसे बना सकते हैं। हमारे एक स्टूडेंट हैं अभिजीत चटर्जी साहब फ्रॉम कोलकाता, तो उनको ये परेशानी आई है, तो आज हम उनकी परेशानी को दूर करेंगे। इस ड्राइंग को हम कैसे AutoCAD के isometric व्यू में कैसे बना सकते हैं। सो ठीक है, कई लोगों को भी परेशानी आती है, सो डोंट वरी, हम आपके हर परेशानियों का सॉल्यूशन है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले तो आप क्या कर लें, यहाँ से ए CAD I S O dot D W T वाला टेम्पलेट आप सेलेक्ट कर लीजिए। बाय डिफॉल्ट आप देख पा रहे हैं हमने थ्री डी मॉडलिंग को ले लिया है। अभी यहाँ पर हमें ड्राफ्टिंग एंड एनोटेशन में जाना है, तो यहाँ से आपको क्या करना है, इधर नीचे की तरफ ले लो, isometric ड्राफ्टिंग आप ऑन कर सकते हो, ग्रिड को ऑफ कर दो, ऑर्थो को ऑन कर लो, बस इतने की हमें ज़रूरत है। अगर आप चाहते हैं कुछ लाइन वेट वगैरह अप्लाई करना इसके लिए, तो आप यहाँ से कलर भी ले सकते हैं, यहाँ से लाइन वेट भी ले सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए आपको इस लाइन वेट को ऑन रखना होगा। शुरुआत करेंगे बेस से, ये जो दिख रहा है हमारा, इस बेस से हम शुरुआत करने वाले हैं। Let's have a look, देख लो इसका टोटल है 50 प्लस 19, टोटल हो गया 69 बाय 45। आप यहाँ से लाइन ले सकते हो। अब हमें क्या करना है, एक आइसो सर्कल ले लेना है। आइसो सर्कल यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसा आइसो, आप देखिए यहाँ ये हमारा 16 डायमीटर का है। आप यहाँ से इलिप्स लीजिए, आइसो सर्कल पे क्लिक कीजिए, ये रहेगा सेंटर पॉइंट, F5 press कीजिए और इसका जो डायमीटर है वो 16, मतलब रेडियस 8 का रहेगा। आप इन दोनों को डिलीट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब बाद में हमें इसको कॉपी कर लेना है। सेलेक्ट करता हूँ, कॉपी बेस पॉइंट F5 10 enter enter. ज़्यादा नहीं बट थोड़ा सा तो इसमें ज़रूर दिखाई देगा, ये आर्क हमें दिखाई देगा, ठीक है। इतना हमारा काम हो गया है। अगला स्टेप रहेगा ये ऊपर वाला फेस, तो हमें कुछ नहीं करना है, बस ऊपर जाना है 10, ये टोटल 100 है, 100 में से ये 10 गया, बचा 90, 90 में से ये हमारा 12 चला गया तो बचा 78। ओके, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप इसको कॉपी कीजिए, ऊपर की तरफ जाइए 10, ठीक है, उसके बाद आप लाइन ले सकते हैं आराम से। आप यहाँ से 78 में ले लीजिए, 78 इंटर, नीचे आइए, देखिएगा ऊपर से गया हुआ है 75, ठीक है, सेंटर तक।
मधली दिसतंय ना? दोन हजार फ्लॅन्जिंग
तो आप कैसे कीजिएगा जरा गौर कीजिएगा। तो यहां से मैं ले रहा हूं, है ना, तो यहां से हमें कितना माइनस करना होगा सो जरा सा देखिएगा। ओके, तो उसके हिसाब से हम चलेंगे, नथिंग टू वरी। हम ऐसे भी कर सकते हैं। एक्चुअली अगर हम यहाँ से बात करें तो डायरेक्ट हम 75 तक नीचे भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आप अगर इसको पकड़ के कॉपी भी कर लेंगे ना 75 में
क्रॉसमध्ये येते म्हणजे हे मधलं आहे ना, मधलं दिसतंय का?
तो भी चलेगा, ठीक है। और आप इसको मूव भी कर सकते हो।
हा तो सिलेक्ट.
यहाँ से कितना है हमारा 78 में, तो आपको इधर जाना है, या you can see हमारा आराम से टच हो चुका है, ये हो गया हमारा।
उभी आणि ही ह्या साईडला आडवी. हे मधलं आहे ना, पलीकडचं लांब
अब इसकी टोटल 38 की है, आप यहां से 38 भी ले सकते हो। इसको पकड़ेंगे, कॉपी F5 38 enter enter, ये हो गया। एक और चीज आप करना चाहें तो कर सकते हैं, आप इधर से भी 10 का ऑफसेट ले सकते हैं। इधर से मतलब ऑफसेट के बजाय आप कॉपी लीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर ऑफसेट हमारा काम नहीं करता है। 10 ले लेते हैं और ये लिया है, यहाँ से भी हम 10 का ही ले लेते हैं, ठीक है। F5 press कर देंगे, 10 लाइन लेके आपको यहाँ पे क्लोज कर देना है। आप चाहें तो इधर भी जा सकते हैं, F5 press कर दीजिए, टी आर डबल इंटर करना है, बाद में आप इसको हटा दें, ठीक है। अभी हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। एक लाइन आप फिलहाल के लिए यहाँ पर ले लो, हालांकि अभी ये डिलीट होने वाला है। टी आर डबल इंटर, ये हटाओ, ये हटाओ, ये हटाओ, इसको आप डिलीट कर सकते हो। ये हमारा बनता चला जा रहा है धीरे धीरे, आप चाहें तो इसको यहाँ तक ले सकते हैं। फिलहाल इतना हमारा काम हो गया है। अगला स्टेप क्या है हमारा, सो देखिएगा, क्योंकि 75 तक हमने लिया हुआ है तो आपको यहाँ पर आइसो सर्कल लेना होगा। ये लिया हमने axis and iso circle, F5 press कीजिए, डायरेक्शन चेंज हो जाएगा और आप इसके बराबर में चले जाइए, ठीक है। अब इसके बाद हमें कितना जाना है, इधर 12 जाना है, तो आप इस लाइन को फिलहाल डिलीट करें, इसको सेलेक्ट करें, copy base point F5 12 enter enter.
उसके बाद ये देखिए इधर से हमारा तीन प्लस दस तेरह हो जाएगा। आप इसको चाहें तो मूव भी कर सकते थे, हमें इसकी अभी कोई ज़रूरत नहीं है। लाइन ले सकते हो, क्वाड्रेंट टू क्वाड्रेंट टच कर दिया हमने, ओके, नथिंग टू वरी, ये सेंटर तक ही रहेगा, आप देख सकते हैं। बाद में आपका ये हाइड हो जाएगा, ये हटा दीजिए, ये भी हटा दीजिए और इसको भी आप हटा सकते हो। अब जाके यहाँ पर ये दिखाना है हमें, तो आप इसको पकड़ के बारह अंदर ले लो, कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं धीरे धीरे चल रहा हूं। ये हट गया और बाद में हम आपको बताते हैं इसके अंदर में कैसे लेना है। सो आप चाहो तो यहाँ से ये भी हटा सकते हो और ये भी हटा सकते हो, ये भी हटा दो, ये भी नहीं दिखने वाला है। दरअसल अभी इसका काम बाकी है। आप चाहो तो यहाँ क्वाड्रेंट टू क्वाड्रेंट ले सकते हैं, ठीक है। टी आर डबल इंटर, ये हट जाएगा और ये भी हट जाएगा, तो इसे आप दिखा सकते हो। अगला स्टेप क्या है जरा गौर कीजिए। अगला स्टेप ये है, ये देख लीजिए हमारा, ठीक है, कोई इशू नहीं है, आराम से हम कर लेंगे, नथिंग टू वरी। बस इसको सेलेक्ट करना है, इसको सेलेक्ट करना है, आप इधर से कॉपी कर सकते हो। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो ये हमारा चौदह है, फोर्टीन, ठीक है। तो आप इसको कॉपी कर लीजिए, यहाँ एफ आई प्रेस कीजिए, फोर्टीन ले लीजिए, फोर्टीन, ओके हो गया हमारा। उसके बाद आपको इसको भी ऊपर लेना है दस, एफ आई प्रेस कीजिए दस, और इसको लेना है राइट साइड में, एफ आई प्रेस कीजिए दस। अब जाके हमें क्या करना है, इसको आप चाहो तो इसको साथ यहाँ से आप कॉर्नर क्रिएट कर सकते हैं। दरअसल ये हो गया हमारा, लाइन ले लेता हूं यहाँ से पकड़ के यहाँ तक, और हमें क्या करना है, इसको पकड़ना है, इसकी ज़रूरत नहीं, इसको पकड़ना है, कॉपी करना है और दस डाल देता हूँ। नाउ लाइन ले लिया मैंने, यहाँ से पकड़ के यहाँ तक। फिलेट का काम हम बाद में कर लेंगे। फिर देखिए आपको यहाँ से यहाँ तक जाना है, टी आर डबल इंटर हटाइए, ये हट गया, ये हट गया, ये हट गया, ये भी हट गया। और देखिए यहाँ से हमें इसको भी कॉपी कर लेना है। ये बेसिकली हमारा दो एम एम का रहेगा, आप यहाँ से पकड़ के सिर्फ दो एम एम ले लीजिए। ओके, जरा गौर कीजिएगा, टी आर डबल इंटर, ये हटाओ, चाहिए तो ये भी हटाओ, आराम से काम कीजिएगा, इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
इन दोनों लाइंस को आप हटा सकते हो। टी आर डबल इंटर, ये हट गया, ये हट गया, और ये जो बाद में लिया था हमने उसको हम हटा देते हैं, इसकी ज़रूरत हमें नहीं है। ओके, अब यहाँ पर भी हमें कुछ ट्रिम करने हैं, इसको, इसको हटा देंगे। और क्या करना होगा हम लोगों को, इसको हटाना है हम लोगों को, ये वाला लाइन। ये देख लीजिए हमारा ऑलमोस्ट पार्ट हमारा बन चुका है। अब बाद में आपको क्या करना है, फिलेट्स का काम कर लेना है। अब देखिए फिलेट्स हमें कहाँ कहाँ पर लेना है और कितना कितना लेना है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो डायरेक्ट आप यहाँ पर फिलेट टूल का इस्तेमाल तो नहीं कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि हम isometric में काम कर रहे हैं। तो आपको देखिए ये हमारा 5 का है फिलेट, तो आपको क्या करना होगा, कॉपी करना होगा। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, यहाँ से नीचे आइए 5, फिर आप इसको पकड़ें, इधर से जाइए, एफ फाइव प्रेस कीजिए, 5, and this is the exact location जहां से हम अपने आइसो सर्कल की मदद से फिलेट लेने वाले हैं।
पुढे गेलं.
ये हो गया 5, आप इसको हटा सकते हो, इसको हटा सकते हो, इन सब को हटा सकते हो।
पन्नास हजार. बस.
टी आर डबल इंटर कर दो, एक एक करके हम काम करेंगे।
तसंच टाकलं त्याने.
फिर यहां पर लेना है 5 प्लस 10 15, तो आपको यहां पे उसी तरीके से 15 एम एम का लेना है रेडियस, ये 15 ले लेता हूं। सो, आपको यहां से और यहां भी लेना होगा। आप इसको ट्रिम कर दें पहले, उसके बाद आप बाकी का काम कर सकते हैं। इरेज, और मैं क्या करता हूं, इसको पकड़ के कॉपी किया, कॉपी करने के बाद आपको इधर भी एक मैं ले लेता हूं।
काढले
अभी टी आर डबल इंटर, ये लो, ये लो, फिर ये लो, फिर ये लो, आप इसको हटा सकते हो।
करायची आहे. हा नाही पेपर आहे ना त्याला.
दरअसल आपका अगर मन करे तो यहाँ पर आप लाइन ले सकते हैं, लेकिन इसकी ज़्यादा ज़रूरत हमें नहीं है, आपके लिए ये मैं बता रहा हूँ, बस ये फिलेट दिखाने के लिए है।
ती टेप आहे हम्म.
उसके बाद आपको क्या करना है, इस ऊपर वाले इसका 25 है, तो फिर से आपको क्या करना होगा, एक्सिस एंड आइसो सर्कल यहां से लेना है, the same centre point F five twenty five. ये जो है आपका जाएगा किधर, इधर, यहां पर आके बैठने वाला है। तो आप इसको 14 में मूव कर सकते हैं, 14, ये देखिए जाके चिपक गया, 14 प्लस 10 दैट इज 24। और बाद में आप इस लाइन सॉरी सर्कल को हटा दीजिए, टी आर डबल इंटर, इसको हटाएं, फिर इसको हटाएं, फिर आप इसको हटाएं, फिर आप इसको हटाएं, और बाद में जो भी बेकार की चीजें हैं सबको डिलीट कर दें। टी आर डबल इंटर, ये हट जाएगा, ये हट जाएगा, फिर ये हट जाएगा, फिर ये हट जाएगा, और आप इसको डिलीट कर सकते हैं।
अब इसको डिलीट करने के बाद हमें इस साइड भी उसी तरीके से काम करना होगा। आप देख सकते हो यहां से हमें वो कॉपी करके इधर भी लेना है, ठीक है ना। तो आप क्या कर लें, यहां से एक लाइन ले लें ताकि फिलेट जैसा दिखे वो, और जैसा यहाँ था ना वैसे ही यहाँ पर लेना है। आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, कॉपी कीजिए। टोटल डिस्टेंस इसका 38 का है, मैं 38 ले लेता हूँ। T R double enter, then trim it, और ये आपका दिखेगा। आप चाहो तो इसी को ही कंटिन्यू कर सकते हैं, आप चाहो तो इसी को ही कंटिन्यू कर सकते हैं यहाँ तक। बाद में हम उसको बीच में डिलीट कर देंगे। So T R double enter, now trim this one and this one, this one and this one. So here we have completed almost this drawing. Now think about this one. So यहाँ पर 25 है, तो आपको क्या करना होगा, 25 इधर से 25 इधर से, मतलब क्या है, एक लाइन ले लेता हूं इधर से, F5 press कीजिए, यहां पर आपके कम से कम 25 ही होगा। और आपको क्या करना है, इधर 25 और इधर 25 ले लेना है।
नाही काल असंच होत होतं ना.
आप चाहें तो F5 press करके इधर भी 25 ले सकते हो, फिर ऊपर जाइएगा तो भी 25 का ले लीजिए। ये ज़रूरत नहीं है हमें, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। आइसो सर्कल की हम बात करते हैं, यहाँ से आइसो सर्कल ले लो, इसको सेलेक्ट करेंगे 25 एंड now what, हमें 5 इधर कॉपी कर लेनी है, 5 इधर कॉपी कर लेनी है, बाद में सेंटर वाला हटा देना है, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। टी आर डबल इंटर, इसको हटाएंगे, इसको भी हटाएंगे, इसको हटाएंगे, इसको भी हटाएंगे और इन सबको डेफिनेटली हटाएंगे। टी आर डबल इंटर हट गया, इस लाइन की भी हमें कोई ज़रूरत नहीं है।
कुठले
टी आर डबल इंटर हट गया, हट गया।
ह्या बाजूला
शिफ्ट प्रेस करके आप एक्सटेंड कर सकते हैं, ये लाइन, ये लाइन हटा दीजिए। ये देखिए, ये भी हमारा बन चुका, ये भी हमारा बन चुका। So looks great.
त्याचं नाव काय आहे?
अगला स्टेप यहाँ 30 mm का ले लेना है। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, कॉपी कर सकते हैं, इधर से F5 press कीजिए 30, एंड then फिर से आपको यहाँ से भी लेना है 30,
तिकडं टेपलं असेल ना
एंड यहाँ आपको लेना है एक्सिस एंड आइसो सर्कल।
त्या बाजूला. कुठलं आहे? पहिलं आहे का?
ये ले लिया हमने 30 mm का रेडियस।
हां हां त्याचं ती ते डायरेक्ट आले होतं ना.
आप इसको डिलीट कर दो,
नाही ते लॉकच होतं इकडं टेप.
टी आर डबल इंटर,
तो डिलीट
और इसको पकड़ के आपको कॉपी करनी है।
आता ना.
बेस पॉइंट मैं इस पार यहां देता हूं, आखिरी यहां पर देता हूं, टी आर डबल इंटर।
हा वाला ना. ती कशी बसती? आता.
मध्ये असतं ना टेपर बरोबर आहे.
आतमध्ये असतो गेट.
इसकी कोई ज़रूरत नहीं।
स्थिती उलटी असणार.
ई एक्स डबल इंटर।
इकडं इकडं.
आप अगर चाहें तो थोड़ा सा यहां से आप नीचे की तरफ दिखा सकते हो,
मागच्या बाजूला.
ह्या साईडला आहे ना टेपर.
अगर नहीं तो आप रहने भी दे सकते हैं।
इकडं आहे ना असं.
अगर चाहिए तो रख लो, नहीं तो आप इस लाइन को हटा सकते हो।
हा वाला पार्ट असा आहे.
Here you can see.
पण
Then what is remaining here? Let's apply the dimensions.
हे मागचं आहे
हां.
ये देख लीजिए हमारा
त्यालाच सारखं म्हणजे खोलू नाही तो. तो मागं नाही खोलू शकत आपण.
एक और चीज यहां है, सर्कल 16 डायमीटर है, आप यहां से आइसो सर्कल ले सकते हैं।
असं असं त्याला इथं काढायचा. काढला का?
D for diameter 16,
फ्रंटला आहे ना मागे
that's it. अब अगर हम बात करेंगे इसके डायमेंशन के, तो चलिए मैं आपको डायमेंशंस भी बताता हूं कि isometric drawing में आप प्रॉपरली कैसे डायमेंशन अप्लाई कर सकते हैं।
आतमध्ये
मोठी वर बाहेर.
सो लेट्स हैव अ लुक। तो इस बार मैं डायमेंशन के लिए अलग कलर लेता हूं, बाय लेयर लेता हूं, एंड दैट्स ऑल।
गेला.
इसकी ज़रूरत नहीं है तो आप हटा सकते हो, नहीं तो रहने दीजिए। यहाँ पर हम लोगों को अलाइन का इस्तेमाल ज़्यादा करना होता है। आप यहाँ से
हे दाखवायला
हां आतमध्ये आपल्याला.
यहाँ तक ले सकते हैं, ठीक है, 45 हो गया।
आणि ती परत बाहेर निघून जाणार ते.
आप ये सेंटर दिखाना चाहते तो सेंटर तक भी आपको एक लाइन लेनी चाहिए दरअसल, है ना। फिलहाल तो मैं यहाँ से पकड़ के यहाँ तक लेके गया
बघा बघा इथे जास्त
म्हणजे इकडं जास्त
ऐसा, और आप चाहें तो यहाँ पर एक सेंटर लाइन दिखा सकते हैं। दरअसल आप चाहो तो ये टोटल ये इसको, इसको, इसको और इसको पकड़ लिया मैंने।
काढायला लागेल तिकडं कमी.
यहाँ से हम क्या करेंगे, लाल लाल कर देंगे, कॉपी
ॲक्च्युली तिकडं आणि इकडं कमी आहे मध्ये.
वन सेकेंड, और उसके बाद आपको कॉपी कर लेना है इधर से 5।
उभा वाला
मैच प्रॉपर्टी मैंने लाल कर दिया इसको गलती से। कॉपी करने के बाद इसको रेड करना था। अभी हम क्या करने वाले हैं, इसको, इसको, इसको और इसको कंट्रोल 1 प्रेस करेंगे और आप इसका जो है बाय लेयर कर दें। एंड then बाद में आप यहाँ से लाइन टाइप यहाँ से ले सकते हो, एक्चुअली यहाँ से देख लीजिए नहीं है ना, तो आप यहाँ से अदर जाइए, लोड में जाइए, सी फोर सेंटर, ये centre 2, okay, centre 2, okay. बाद में आपको कन्वर्ट कर देना है
घेऊ शकतो.
कसा?
ताकि हम आराम से उसको देख सकें।
प्लेन असं
स्केल थोड़ा कम कर देता हूँ।
कमी घेतला पाहिजे.
सो, ये हमारा
बरोबर पाहिजे ना.
हां
सेंटर आ गया है, ठीक है ना।
असा पार्ट बनवला धरावा लागतो आता उभा.
अभी कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर चाहें तो यहाँ से लाइन ले सकते हैं, इधर एफ फाइव प्रेस कर देता हूँ, M A for match property ले लो इस तरीके से।
आता हे असं.
और बाद में आप क्या कर सकते हैं, डायमेंशन मतलब आपको लेना है यहाँ से यहाँ तक, दैट इज अ 15, सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से आपको ले लेना है कंटिन्यूअस,
आतमध्ये सेंटरपासून ना. ते जास्त नाही तिकडे जाणार.
असं म्हटलं पाहिजे. बरोबर.
ओके, अच्छा इसी तरीके से आप इसको अलाइन भी कर सकते हैं।
या
ज़रा मैं क्या कर लेता हूँ, शो मेन्यू बार करता हूँ, डायमेंशन ऑब्लिक, इसको और इसको सेलेक्ट किया, एंटर किया, ये हमारा डेढ़ सौ आएगा,
सिक्स्टी फाय असणार ना? पासून तिकडे सिक्स्टी फाय हे सिक्स्टी फाय.
है ना। ऑब्लिक फिर से लेता हूँ, इसको सेलेक्ट किया, इंटर, डेढ़ सौ आएगा। तो इस तरीके से हम इसको अरेंज कर पाएंगे आराम से। आप चाहो तो इसको यहाँ तक कर दो, नथिंग टू वरी। मैंने बताया हुआ ये टेक्स्ट अलाइन वगैरह आपको कैसे करना है। यहाँ से अठारह है, आप चेक कर सकते हो। ये देख लीजिए, इस साइड में जाना है, आप चले जाइए, नो इशू।
ते आहे किती? नऊ
आप यहाँ से दिखा सकते हो। इसको हमें थर्टी डिग्री में अलाइन करना है, आप यहाँ से ले सकते हो ऑब्लिक, इसको सेलेक्ट किया, इंटर थर्टी डिग्री। लेकिन इसका टेक्स्ट जो है वो प्रॉपरली नहीं आ रहा है। आप इसको चाहें तो पकड़ के इस, I am sorry, यहाँ से एक लाइन हमें दिखानी चाहिए। दरअसल ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, हम यहाँ से ऐसा दिखा दो,
नऊ ना मग?
हां नऊ.
ठीक है ना, That's all. आप दिखा सकते हैं।
पॉईंट सिक्स फाय ना?
इधर से हमें बाईस ले लेना है, आप यहाँ से आप बाईस ले सकते हो। इसको भी ऑब्लिक एंगल दिखा देना है हमें, नाइन्टी डिग्री में जाएगा। ये मैंने पूरा कंसेप्ट क्लियर किया हुआ है पहले। अब बात कर लेते हैं ज़रा टेक्स्ट की। तो हम लोगों को एनोटेट में जाकर अपना टेक्स्ट बनाना होगा। अगर आप यहीं से ही जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। ये हमारा क्या है, ये देखिए हमारा टेक्स्ट स्टाइल है, आप यहाँ पर जा सकते हो। और हम लोगों को ये टेक्सटाइल वन और इसका ऑब्लिक एंगल हम माइनस थर्टी कर देते हैं या थर्टी कर देते हैं पहला, ठीक है। एक और ले लेता हूँ टेक्सटाइल टू और इसमें माइनस थर्टी कर देते हैं
सेंटरमध्ये
ताकि कोई इशू आए नहीं बाद में। ओके, अब बाद में आप एनोटेट में चले जाइए। यहाँ पर देखिए हमारे पास स्टैंडर्ड था पहले, स्टाइल वन स्टाइल टू हमने क्रिएट किया है।
पाहिजे ना.
अगर आप इस पे जाते हो तो ज़रा चेक कीजिए आपका कौन सा स्टाइल परफेक्ट बैठ रहा है। ये स्टाइल परफेक्ट बैठ रहा है तो आप इस पे ये लगा दीजिए,
चौरस टाकायला.
इसको पकड़िए और यहाँ से आपको कौन सा लेना है देख सकते हो, ये अच्छा लग रहा है तो आप इस पे लगा दीजिए।
ते
आप इसमें कौन सा लग, लगाना चाहोगे, ये परफेक्ट दिख रहा है, आप इसको लगा दीजिए। फिर आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, ये अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा है, ये अच्छा लग रहा है तो ये आप लगा दीजिए। तो फेस का अलाइनमेंट जैसा रहेगा उसी के हिसाब से ये भी पूरा आएगा। आई बात समझ में?
पण नाही होणार.
लॉजिक
और यही इसका टोटल है लॉजिक, है ना। बाकी का मैंने बताया हुआ है पूरे कोर्स में, तो आप उसको ज़रूर रिफ़र कीजिए। मैंने थोड़ा सा ही डेमो ले लिया है। और अगर आप पूरा कोर्स कंप्लीट करना चाहते हैं देन आपको जाना होगा गूगल में और डायरेक्ट डालना होगा digital CAD dot com, enter. उसके बाद आप यहाँ से कंप्लीट कोर्स देख सकते हैं AutoCAD। आप कोर्स में जाइए और यहाँ पे आपको मिल जाएगा AutoCAD Mechanical, ठीक है। आप इसमें खोल के पूरा सिलेबस देख सकते हो। ये रहे आपके ओवरव्यू, कंप्लीट सिलेबस, ठीक है। और उसके बाद आप देखेंगे करिकुलम में टोटल लेक्चर्स हैं आपके। तो आप इस कोर्स के बारे में सीख सक, सीख, सोच सकते हैं। इवन आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। सर्टिफिकेट आपको किस तरह से मिलता है ये आप यहाँ से देख सकते हैं, या यू कैन सी. क्योंकि हम लोग M S M E certified institute हैं, तो आपको जो भी सर्टिफिकेट मिलने वाला है वो बिल्कुल भी इंटरनेशनली एक्सेप्टेड होगा। आप अपने वीडियो को पॉज कर सकते हैं और यहाँ पे आप स्कैन करके हमारे इंस्टीट्यूट को वेरीफाई कर सकते हैं कि whether it is government registered और नॉट. ओके, तो आप इसके बारे में ज़रूर सोचिए। I wish all the best for my all students. Bye bye, good day, take care.